नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम समझते हैं आज के दिन के पंचांग को, जिससे हम आज के दिन के अच्छे बुरे समय को समझ सकते हैं, जान सकते हैं। आज दिनांक है 30 मार्च सन 2024, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। चैत्र मास है, कृष्ण पक्ष है, बसंत ऋतु है, तिथि आज की पंचमी है और आज का वार है शनिवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो अनुराधा नक्षत्र रात्रि दस बज के तीन मिनट तक है, आगे ज्येष्ठा नक्षत्र है। योग सिद्धि है रात्रि दस बज के चौवालीस मिनट तक, आगे व्यतिपात योग है। योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ है, योग कारक है, इसमें कोई भी अच्छा कार्य करेंगे तो सफल होने के आसार ज़्यादा रहेंगे, तो आज के दिन का सदुपयोग करें। करण कौलव है सुबह आठ बज के तिरपन मिनट तक, आगे तैतिल करण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह छह बज के उन्नीस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम छह बज के तैंतालीस मिनट का है। आज का राहु काल सुबह नौ से दस बज के तीस मिनट के बीच रहेगा, इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा, इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर बारह बज के छः मिनट से बारह बज के छप्पन मिनट के बीच है। दिन में चार बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, हालांकि ये चारों दुष्ट मुहूर्त सुबह बहुत जल्दी निकल जाएंगे, फिर भी रोजाना इन्हें समझें, ध्यान से और सूझबूझ से टाल दिया करें। आज के दुष्ट मुहूर्त थे सुबह छः बज के उन्नीस मिनट, सात बज के आठ मिनट, सात बज के नौ मिनट और सात बज के अट्ठावन मिनट। आज का दिशाशूल दर्शकों पूर्व दिशा में है, तो पहली कोशिश तो यही करें कि पूर्व दिशा की यात्रा को आप टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत ज़रूरी है, अनिवार्य रूप से आपको पूर्व दिशा की यात्रा करनी है, तो फिर इसका एक परिहार करें। परिहार इस प्रकार होगा, पूर्व की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा या उड़द के दाने खाकर पहले पांच कदम पीछे चलिए और इस दौरान अपने हृदय में अपने अपने इष्ट का ध्यान करें, भगवान श्री राम का नाम लें और फिर ये यात्रा शुरू करें। यात्रा अच्छी रहेगी, दिशाशूल आपको परेशान नहीं करेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी कंपैरेटिवली आज के दिन का सबसे अच्छा समय, जिसमें अच्छे अच्छे प्रयास आप करते हैं तो सफल होने के आसार बढ़ जाते हैं, वो है सुबह आठ से नौ बजे के बीच और दोपहर एक बजे से लेकर शाम पाँच बजे के बीच। तो इन समय का पूरा अच्छे से सदुपयोग जरूर कीजिएगा। आज की चंद्र राशि दर्शकों वृश्चिक है, यानी चंद्रमा अपनी नीच राशि वृश्चिक से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वालों को स्वास्थ्य समस्याएं संभव है, वहीं वृष राशि वाले वैवाहिक जीवन में परेशानी का अनुभव करेंगे। मिथुन राशि वाले शत्रु से रहेंगे परेशान, तो कर्क राशि वाले निर्णय गलत लेते हुए दिखेंगे। सिंह राशि वालों को घर में रहेगी अशांति, वहीं कन्या राशि वालों के पराक्रम में होगी वृद्धि। तुला राशि वालों को रखना है वाणी पर नियंत्रण और वृश्चिक राशि वाले रहेंगे भ्रमित। धनु राशि वाले नुकसान उठा सकते हैं तो निवेश से बचें, वहीं मकर राशि वाले अपनी मनोकामना पूरी होते हुए देखेंगे। कुंभ राशि वाले ऑफिस में रखें थोड़ी सावधानी और मीन राशि वाले आज आध्यात्मिक भाव में ज्यादा रहेंगे।
अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर ले आते हैं और जीवन में सफल बना देते हैं। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, हमारी संस्कृति के उच्च आदर्शों में करुणा, शरणागत वत्सलता और दया का बहुत बड़ा महत्व है। ये गुण ईश्वरीय माने गए हैं। जैसे कि इन गुणों का चलता फिरता स्वरूप थे प्रभु श्री राम। उनके चरित्र से ही इन गुणों को सीखकर कोई भी आत्मसात कर सकता है। जैसे वो आचरण करते थे, उससे ये सारे गुण परिलक्षित होते थे। दया धर्म का मूल है और इस पर शास्त्र यूं कहते हैं कि न चे विद्या समो बंधु, न चे व्याधि समो रिपु, न चापत्य समो स्नेह, न च धर्मो दया पर है। यानी विद्या जैसा कोई बंधु नहीं है, व्याधि जैसा कोई शत्रु नहीं है, पुत्र जैसा कोई स्नेह नहीं होता है और दया से श्रेष्ठ कोई धर्म नहीं होता है। आगे शास्त्र कहते हैं कि धर्मो जीव दया तुल्यो न क्वापि जगती तले तस्मात् सर्व प्रयत्नेन कार्या जीव दयाभियंगमी। इसका अर्थ ये है कि इस दुनिया में जीव दया के तुल्य धर्म कहीं कोई दूसरा नहीं है। यानी आपने सर्व प्रयत्न करके अपने जीव दया करनी चाहिए। जब भी कुछ करें, कोशिश करें कि इससे किसी का अहित ना हो, उपकार भले हो जाए, अपकार ना हो। तो ये प्रयत्न करेंगे, दया बनाए रखेंगे तो आप धर्म के एक बड़े स्तंभ को दृढ़ता से पकड़े रहेंगे और अपने इस लोक को भी सुधारेंगे और परलोक को भी सुधारेंगे। तो ये थी आज की ज्ञान चर्चा। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के समाधान बहुत ही सरलता से करते हैं और जिन्हें करके असफलता को पीछे छोड़ते हुए आप सफलता की ओर दृढ़ता से, तेज गति से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आप सभी आज वृक्षारोपण अवश्य करें। विशेष करके नीम, पीपल और बरगद के पौधे अवश्य लगाएं। आज का भोजन दान आपके भाग्य को खोल देगा। साथ ही आज आप 11 सूखे नारियल के गिट यानी गोले लेकर उनमें भुना हुआ बाजरे का आटा, उड़द का आटा, तिल, शक्कर और घी भरकर 11 अलग अलग जगह चींटियों के बिल के पास जाकर गाड़ आएं। ये छोटा सा काम आप करेंगे, आने वाला वर्ष निश्चित रूप से बहुत ही विशिष्ट फल देने वाला होगा। ईश्वरीय अनुकंपा आपको लगातार अनुभव होती रहेगी। ऐसे दर्शकों, आज का दिन, वार, तिथि, नक्षत्र शनि संबंधित उपाय करने के लिए बहुत ही अच्छा है। आज शनिवार है और शनि का ही नक्षत्र है, तो आज आप कुछ कार्य करके छोटे-छोटे शनि पीड़ा से राहत पा सकते हैं। जैसे कि आज आप शनिदेव को छाया दान करें। इसके लिए दोपहर एक बज के तैंतीस मिनट से दो बज के पैंतीस मिनट के बीच में लोह पात्र में यानी लोहे के पात्र में सरसों का तेल भरें, उसमें अपना मुख देखें, चेहरा देखें और उस पात्र में देखते देखते मनी मन ओम शम शनिश्चराय नमः, ओम शम शनिश्चराय नमः का जप करें और ये तेल या तो शनिदेव पर जाकर अर्पित कर दें या जो शनि पुजारी जो आपके घर आते हैं उन्हें पात्र समेत ही दान कर दें।
ऐसे ही शाम बाद आठ बज के उनचालीस मिनट से नौ बज के सैंतीस मिनट के बीच दशरथ कृत शनि स्तोत्र के पाठ, या संस्कृत अच्छी नहीं है तो हनुमान चालीसा और बजरंग बाण के पाठ आपको शनि पीड़ा से निश्चित रूप से मुक्ति दिलवा देंगे। तो आज आप ये कीजिए, शनि पीड़ा से आपको मुक्ति मिलने लगेगी। ऐसे ही दर्शकों, जिन लोगों को बार बार नौकरी छूटने की समस्या रहती हो या फिर नौकरी लग ही नहीं रही हो, वो आज के इस शुभ दिन से एक बहुत ही अच्छा अनुष्ठान शुरू करके इस समस्या से बाहर आ सकते हैं। इसके लिए आज आप शाम बाद एक लाल वस्त्र पे हनुमान जी की तस्वीर स्थापित कीजिए, गणेश जी और हनुमान जी का पंचोपचार से पूजन कीजिए। फिर एक पीले वस्त्र में जटायुक्त नारियल बांधिए और उसे कलावे के धागे से यानी मौली से अच्छे से बांध दीजिए। उस पर हनुमान जी के मंदिर से लाए हुए सिंदूर से तिलक कीजिए। एक चावल और उड़द की ढेरी पर दीपक प्रज्वलित कीजिए रखकर, और अपनी नौकरी लगने का संकल्प लेकर आप 21 दिन तक किष्किंधा कांड का पाठ शुरू कर दीजिए। इसके साथ ही एक बहुत ही विशिष्ट मंत्र की माला, एक माला नित्य करनी शुरू कर दीजिए। मंत्र इस प्रकार है, ध्यान से समझिएगा। ओम नमो भगवते रुद्रमूर्तये सकल संपत कराए स्वाहा। फिर से समझते हैं, ओम नमो भगवते रुद्रमूर्तये सकल संपत कराए स्वाहा। दर्शकों, 21 दिन के भीतर भीतर ना सिर्फ आपको नौकरी रोजगार प्राप्त होगा, बल्कि आपके जीवन में जो बार बार नौकरी छूटने की समस्या थी, इसका भी निश्चित रूप से समाधान हो जाएगा। तो उसको पूरे मन से हनुमान जी के प्रति श्रद्धा भाव, समर्पण भाव से कीजिएगा। उनकी कृपा से निश्चित रूप से आपकी ये समस्या पूरी तरीके से दूर हो जाएगी। तो ये थे आज के वो विशिष्ट उपाय जो आपकी मनोकामनाएं पूरी कर रहे हैं, आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं। बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारे दर्शक अजय कुमार जी की। 15 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे का इनका जन्म है, सुबह नौ बज के ग्यारह मिनट, भीलवाड़ा। वैवाहिक जीवन खराब है, उपाय बताएं, इनका प्रश्न है। देखिए अजय जी, वृश्चिक लग्न की जन्म पत्रिका आपकी और सप्तम भाव का अधिपति शुक्र नीच राशि में राहु के साथ है और इस स्थिति में शनि की दृष्टि भी पड़ रही है, विवाह भाव पर भी और सप्तमेश शुक्र दोनों पर। तो ऐसी स्थिति बनना लाजमी है। ऐसे में आप शुक्र राहु शनि की तीनों की शांति करवाइए, एक मोती पहन लीजिए, नित्य शिवजी पर इत्र अर्पित करना शुरू कर दीजिए, आपकी समस्या में बहुत ही जल्दी सुधार आने लगेगा। आज की दूसरी पत्रिका ये हमारे दर्शक देवेंद्र यादव जी की सीकर से। 11 जून उन्नीस सौ बानवे का जन्म है, दोपहर एक बज के सोलह मिनट, सीकर। धनी योग है क्या, धन का योग कैसा है, ये पूछ रहे हैं। देवेंद्र जी, आपकी जन्म पत्रिका में कन्या लग्न है, लग्नेश बुध अस्त है, पंचमेश शनि बलि है, लेकिन भाग्य के अधिपति शुक्र स्वराशि होकर भी अस्त है और यही शुक्र आपकी जन्म पत्रिका के धन अधिपति भी हैं। ऐसे में ना आप उतना श्रम करते हैं, ना भाग्य उतना साथ दे रहा है और आप मन में धनी होने का स्वप्न तो संजोए हुए हैं, लेकिन उसके अकॉर्डिंग आप काम नहीं कर रहे हैं। एकादश भाव जो भाव होता है वो आय और मन की गहरी इच्छा का प्रतिनिधित्व करते हैं, जिसका अधिपति चंद्रमा आपके धन भाव में बैठे हैं। ऐसे में आपके ग्रह योग के कारण आपकी धनी होने की प्रबल इच्छा है। आप बुध शुक्र के जप करवा लीजिए, गले में पन्ना पहन लीजिए, हाथ में फायर ओपल पहन लीजिए, थोड़ा श्रम बढ़ाइए, मेहनत कीजिए, शिक्षा भोजन के क्षेत्र में व्यापार कीजिए, तो धनी की श्रेणी में आप निश्चित रूप से आ जाएंगे।
आज की तीसरी पत्रिका ये हमारी दर्शक वैष्णवी पाटिल जी की। 10 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे का जन्म है, सुबह छः बज के पचास मिनट, लातूर। विवाह योग कब है, इनका प्रश्न है। देखिए वैष्णवी जी, आपकी अभी प्रबल योग चल रहा है विवाह होने के, इसके लिए जून से पहले पहले कहीं रिश्ता तय हो सकता है। इस प्रकार का योग प्रबलता से चल रहा है। विवाह का योग आपका अक्टूबर 2024 से मार्च 2025 के बीच में बनेगा। सुयोग्य वर ही मिलेगा। इसके लिए गुरु के जाप करवा लीजिए और पुखराज पहन लीजिए, एक मोती भी पहन लीजिए और नित्य शिवालय जाएं, कच्चा दूध अर्पित करें। हर सोमवार एक पीला वस्त्र और एक एप्पल यानी सेब शिव जी पर चढ़ाना शुरू कर दीजिए। इससे आपको उत्तम वर प्राप्त होगा, अच्छा वैवाहिक जीवन चलेगा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूं कि बताए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा से करके आप पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंद में होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।